नमस्कार स्टूडेंट्स, क्या हाल है आप सबके? आशा करता हूँ सब बढ़िया होगा। स्वागत है आप सभी का MINT STUDY में। स्टूडेंट्स, आपका जो 60 डेज़ का smart course MINT STUDY ने लॉन्च किया है उसका आज पाँचवा दिन है, यानी day 5. और आज हम पढ़ेंगे Indian Geography का पार्ट 3। पार्ट 1 और पार्ट 2 मैंने Day 3 और day 4 में पढ़ा दिया था, तो आज हम पढ़ेंगे उसका तीसरा पार्ट। ठीक है, तो जो लोग चैनल पे नए हैं तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले चैनल को, और जिन्होंने पहले से ही कर रखा है उनको तो बहुत बहुत शुक्रिया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जो नए हैं वो आज चैनल को सब्सक्राइब, सारी वीडियोस आने वाली है जो कि आपकी TSR, Tripura police SI, Tripura police Constable, LDC और Mts एग्ज़ाम के लिए काफ़ी काफ़ी कारगर साबित होगा। तो आज का पहला सवाल है Tehri dam. Tehri dam is situated on which river? मतलब टेहरी डैम जो है, जो कि भारत का सबसे ऊंचा डैम है, मैंने पढ़ाया था आपको फर्स्ट पार्ट में। टेहरी डैम जो कि भारत का सबसे हाईएस्ट, जब सबसे हाईएस्ट डैम, सबसे ऊंचा डैम है, वो कौन से नदी के ऊपर स्थित है? ठीक है, पार्ट 2 में मैंने पढ़ाया था आपको कि भाखड़ा डैम कौन से नदी के ऊपर स्थित था, सतलुज। ठीक है, वो भाखड़ा डैम था सतलुज रिवर के ऊपर। तो आप, आपका क्वेश्चन है टेहरी डैम, टेहरी डैम कौन से रिवर के ऊपर स्थित है? वो भागीरथी है, अलकनंदा है, सतलुज है या फिर गंगा है? तो कौन से नदी के ऊपर टेहरी डैम सिचुएटेड है? तो चलिए आंसर देख लेते हैं। तो आंसर है इसका भागीरथी। भागीरथी रिवर के ऊपर टेहरी डैम स्थित है। और ये भागीरथी रिवर कहाँ है और ये टेहरी डैम कहाँ है? यह है उत्तराखंड में। ये देखिए, ये है टेहरी डैम, यह है टेहरी डैम। और ये जो रिवर है, ये जो रिवर है ये क्या है? ये है भागीरथी रिवर। ठीक है, ये भागीरथी रिवर उत्तराखंड में। ठीक है, तो टेहरी डैम स्थित है भागीरथी रिवर के ऊपर, और भागीरथी रिवर है और टेहरी डैम है उत्तराखंड में। ठीक है, तो टेहरी डैम कहाँ पे स्थित है? भागीरथी रिवर के ऊपर, और ये दोनों स्थित है उत्तराखंड में। उत्तराखंड राज्य में दोनों डैम और नदी दोनों उत्तराखंड में मौजूद है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। तो अगला क्वेश्चन है लॉन्गेस्ट रोड ब्रिज, मतलब सबसे लंबा, सबसे लंबा ब्रिज, रोड ब्रिज, मतलब गाड़ी चलने वाला सबसे लंबा ब्रिज। तो सबसे लंबा रोड ब्रिज कौन सा है भारत में? तो आंसर होगा लोहित। लोहित रिवर के ऊपर ये भारत का सबसे लंबा रोड ब्रिज बनाया गया है। और ये कौन से स्टेट में है? ये असम में है, असम राज्य में बनाया गया है। ये देखिए, यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ से बहुत बड़ा ब्रिज, बहुत लंबा ब्रिज, सबसे बड़ा ब्रिज भारत का बनाया गया है असम में लोहित रिवर के ऊपर। और ये रिवर का नाम है लोहित। तो अगला क्वेश्चन है longest rail bridge of India, मतलब पहला था लॉन्गेस्ट रोड ब्रिज और अब है longest rail bridge. Longest rail bridge of India Vembanad rail bridge, मतलब भारत का सबसे लंबा रेल ब्रिज कौन सा है? Vembanad rail bridge is built in which state, मतलब कौन से स्टेट के ऊपर बना हुआ है, मतलब कौन से राज्य में है। और अगर पूछेगा कि कौन से नदी या फिर कौन से लेक के ऊपर बना हुआ है तो वो आंसर होगा वेम्बनाड लेक, वेम्बनाड लेक के ऊपर बना हुआ है। लेकिन यहाँ पर पूछा है कौन से राज्य में बना हुआ है, तो आंसर है केरला। भारत के केरला राज्य में ये बनाया गया है। ये देखिए, ये वही ब्रिज वेम्बनाड रेल ब्रिज भारत का सबसे बड़ा सबसे लंबा रेल ब्रिज है। और ये लेक का नाम, ये कोई नदी नहीं है, ये लेक है, इसका नाम है वेम्बनाड लेक, वेम्बनाड लेक। ठीक है, तो भारत का सबसे लंबा रेल ब्रिज बनाया गया है वेम्बनाड लेक के ऊपर और इसका नाम है वेम्बनाड रेल ब्रिज और ये केरला राज्य में स्थित है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन है longest canal of India, Bharat का सबसे लंबा कैनाल कौन सा है? Agra canal, Indira Gandhi canal, western Yamuna canal या फिर बकिंघम कैनाल। तो इसका आंसर होगा इंदिरा गांधी कैनाल। ये देखिए, ये है इंदिरा गांधी कैनाल, पंजाब से शुरू होता है। ये देखिए, पंजाब से शुरू होता है, राजस्थान में आ, आता है, पंजाब से लेकर राजस्थान तक आता है। ठीक है, तो इस कैनाल का नाम है इंदिरा गांधी कैनाल और ये है भारत का सबसे बड़ा कैनाल, सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे लंबा कैनाल। ठीक है, तो इंदिरा गांधी कैनाल। अगला क्वेश्चन है India's longest and world's second longest beach is, मतलब भारत का सबसे लंबा सी बीच मतलब समुद्री बीच और वर्ल्ड का सब सेकेंड लॉन्गेस्ट मतलब दूसरा, दूस, वर्ल्ड का दूसरा सबसे बड़ा समुद्री बीच कौन सा है? Juhu beach, Ullal beach, Kovalam beach या फिर मरीना बीच। तो भारत का सबसे लंबा ब्रिज और वर्ल्ड का सेकेंड लॉन्गेस्ट ब्रिज दोनों एक ही ब्रिज है। ठीक है, तो दोनों एक ही समुद्री बीच है, तो वो कौन सा है? तो वो है मरीना बीच जो कि चेन्नई में स्थित है। ठीक है, तो भारत का सबसे लंबा और वर्ल्ड का सेकेंड लॉन्गेस्ट बीच है मरीना बीच जो कि चेन्नई में है, तमिलनाडु स्टेट में चेन्नई में मरीना बीच भारत का सबसे लंबा है और, और वर्ल्ड का सेकेंड लॉन्गेस्ट है, सेकेंड लंबा।
और वर्ल्ड का सबसे लंबा ब्रिज बीच कौन सा है? आसपास ही है हमारे हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश में है, कॉक्स बाजार। तो कॉक्स बाजार है वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट बीच, सबसे लॉन्गेस्ट समुद्री बीच कॉक्स बाजार। उसके बाद ही नंबर आता है मरीना बीच का, जो कि भारत में है। तो अगला क्वेश्चन है, what is the name of the coldest place of India? मतलब भारत का सबसे ठंडा जगह, सबसे ठंडा जगह जहाँ पर सबसे लोएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है, भारत का सबसे ठंडा जगह कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर, द्रास, श्रीनगर या फिर लेह? कौन सा जगह भारत का सबसे ठंडा है? तो आंसर है द्रास, जो कि लद्दाख में है। ठीक है, अब तो जम्मू कश्मीर का हिस्सा नहीं है क्योंकि जम्मू कश्मीर दो हिस्सों में बट चुका है और यूनियन टेरिटरी बन चुका है। एक है जम्मू कश्मीर और दूसरा है लद्दाख। तो द्रास लद्दाख में है और ये है सबसे कोल्डेस्ट प्लेस ऑफ इंडिया क्योंकि यहाँ पर सबसे लोएस्ट टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा द्रास। अब पिछला वाला क्वेश्चन पूछा था कोल्डेस्ट प्लेस ऑफ इंडिया, और अब क्या पूछा है? What is the name of the hottest place of India? मतलब भारत का सबसे हॉटेस्ट प्लेस, सबसे गर्म प्लेस, जहाँ पर सबसे ज़्यादा टेम्परेचर को रिकॉर्ड किया गया है, सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो वो फालोरी है, चूरू है, जयपुर है या बीकानेर है? ये सब के सब राजस्थान में है। ये बता रहा हूँ मैं, राजस्थान में है, सभी के सभी राजस्थान स्टेट में है। ठीक है, तो इनमें से कौन सा प्लेस होगा जहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है? तो चलिए देखते हैं आंसर। तो आंसर होगा फलोरी। फलोरी जो कि राजस्थान में है, उस जगह को सबसे हॉटेस्ट प्लेस ऑफ इंडिया कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा गर्मी रिकॉर्ड किया गया है। और यहाँ पे जो गर्मी रिकॉर्ड किया गया है वो है 52.1 डिग्री सेंटीग्रेड, इतनी ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पे रिकॉर्ड किया गया है। ठीक है, और ये पहले स्थान पे है। और दूसरे स्थान पे है चूरू, ये भी राजस्थान में है। अगला क्वेश्चन है इंडियाज़ ओनली एक्टिव वोल्केनो, मतलब भारत का एकमात्र एक्टिव वोल्केनो जो है बैरन आइलैंड वोल्केनो, उसका नाम है Barren Island volcano, is located in, मतलब ये कहाँ पर स्थित है, कहाँ पर लोकेटेड है? आंध्र प्रदेश, अंडमान आइलैंड्स, निकोबार आइलैंड्स या फिर लक्षद्वीप। कौन से द्वीप में या फिर कौन से स्टेट में ये बैरन आइलैंड वोल्केनो जो कि भारत का एकमात्र एक्टिव वोल्केनो है? तो आंसर होगा इसका अंडमान आइलैंड। अंडमान आइलैंड में ये बैरन आइलैंड वोल्केनो जो कि भारत का एकमात्र एक्टिव वोल्केनो है वो स्थित है। ये देखिए, ये है बैरन आइलैंड वोल्केनो, यहाँ से देखिए धुआँ निकलता हुआ, लावा निकलता हुआ, ठीक है, एकमात्र आग्नेयगिरी है। और ये है बैरन आइलैंड और ये है बैरन आइलैंड वोल्केनो और ये अंडमान में है। ठीक है, अंडमान आइलैंड्स में है।
अगला क्वेश्चन है which Indian state touches maximum number of neighbouring states मतलब भारत का ऐसा राज्य जो कि सबसे ज़्यादा टच करता है दूसरे राज्यों के बाउंड्रीज को। ठीक है, भारत का कौन सा राज्य है जो कि दूसरे राज्य के बाउंड्रीज को सबसे ज़्यादा टच करता है? छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश? तो आंसर है उत्तर प्रदेश। ये देखिए उत्तर प्रदेश, यह है उत्तर प्रदेश। और ये कौन से कौन से राज्य को टच करता है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ राज्यों को ये टच करता है उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो ये सबसे मैक्सिमम है, सबसे ज़्यादा है, मैक्सिमम है ये उत्तर प्रदेश। और कोई राज्य ऐसा नहीं है जो कि आठ स्टेट्स को टच करे। ठीक है, सो उत्तर प्रदेश है सबसे ज़्यादा नेबरिंग स्टेट्स को टच करने वाला स्टेट। अगला क्वेश्चन है longest rail tunnel in India. Tunnel मतलब क्या? जो गुफा को काट कर उसमें से सुरंग निकलता है, उसमें से जो रास्ता बनाया जाता है रेलवे के लिए या फिर गाड़ियों के लिए, तो वो पूछा है लॉन्गेस्ट रेल टनल। ठीक है, पिछले वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था कि लॉन्गेस्ट रोड टनल कौन सा है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में स्थित था, और ये भी जम्मू एंड कश्मीर में ही स्थित है लॉन्गेस्ट रेल टनल। तो आंसर है पीर पंजाल टनल। ठीक है, पीर पंजाल टनल, और ये कहाँ पर है? ये भी जम्मू एंड कश्मीर में ही है। तो longest road tunnel doctor Shyama Prasad Mukherjee tunnel, वो भी जम्मू एंड कश्मीर में था, और longest rail tunnel Pir Panjal tunnel, वो भी जम्मू एंड कश्मीर में ही है। और ये देखिए, ये वो टनल है, यहाँ से रेल की एंट्री होती है या फिर रेल की एग्जिट होती है। ठीक है, यहाँ से शुरू होता है टनल, तो ये इसका नाम है पीर पंजाल टनल। अगला क्वेश्चन है Indian standard time is ahead of Greenwich mean time by, मतलब भारतीय समय और ग्रीनविच मीन टाइम। तो आंसर है पाँच घंटा तीस मिनट, यानी साढ़े पाँच घंटा। तो साढ़े पाँच घंटा आगे है हम ग्रीनविच मीन टाइम से। ये देखिए यहाँ पर लंदन है और यहाँ से जाती है ग्रीनविच मीन टाइम की लाइन। तो सूरज कहाँ उठता है? यह है ईस्ट, ठीक है, यह है ईस्टर्न साइड और यह है वेस्टर्न साइड। तो सूरज पूरब में उठता है, तो सूरज जब यहाँ उठता है तो पहले कहाँ आता है? पहले इस देश में आता है, यह है जापान। ठीक है, उसके बाद भारत, धीरे धीरे भारत की ओर, और उसके बाद आएगा यहाँ पर। ठीक है, तो इस वजह से हमारे यहाँ सूरज पहले उगता है।
तो इस वजह से हम आगे होते हैं, ग्रीनविच मीन टाइम से आगे होते हैं हम। तो Indian standard time Greenwich mean time से आगे होता है। तो कितना आगे होता है? वो है साढ़े पाँच घंटा, पाँच घंटा तीस मिनट। ठीक है, तो पाँच घंटा तीस मिनट हम आगे होते हैं Indian standard time Greenwich mean time से पाँच घंटा तीस मिनट आगे होता है। तो अगला क्वेश्चन है, India is connected with which country through Palk Strait. Strait क्या होता है? जो दो बड़ी जलधाराओं को कनेक्ट करती है। तो ये पाक स्ट्रेट जो है वो इंडिया को किसी दूसरे देश के साथ भी कनेक्टेड रखती है। तो वो कौन सा देश होगा? मालदीव्स, इंडोनेशिया, श्रीलंका या फिर थाईलैंड? तो आंसर होगा श्रीलंका। ठीक है, श्रीलंका देश को भारत से जोड़ती है पाक स्ट्रेट। ये देखिए, ये देखिए पाक स्ट्रेट, तो भारत से जोड़ती है। ये भारत है, ये श्रीलंका है, और श्रीलंका और भारत को जोड़ती है पाक स्ट्रेट। ठीक है, तो ये पूरा पाक स्ट्रेट, तो पाक स्ट्रेट जोड़ती है भारत और श्रीलंका को। अगला क्वेश्चन है, which of the following Indian state does not touch the boundary of Nepal. मतलब नेपाल की जो बाउंड्री है हमारे भारत में ऊपर से जो ये नेपाल जा रहा है, उस नेपाल कंट्री को भारत के कौन सा राज्य है जो कि टच नहीं करता है? डज नॉट मतलब टच नहीं करता है। कौन से राज्य की बाउंड्री नेपाल को टच नहीं करती है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर वेस्ट बंगाल? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री नेपाल को टच नहीं करती है। ये देखिए, ये उत्तराखंड है, उत्तराखंड की बाउंड्री टच करती है। ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की बाउंड्री टच करती है। और वेस्ट बंगाल, ये ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा वेस्ट बंगाल का है, तो वेस्ट बंगाल की बाउंड्री भी टच करती है। बिहार की बाउंड्री भी टच करती है, लेकिन हिमाचल प्रदेश कहीं भी नहीं है। सिक्किम की भी टच करती है। ठीक है, तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम की बाउंड्री टच करती है नेपाल से, लेकिन हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री नेपाल से टच नहीं करती है। तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। अगले क्वेश्चन से पहले थोड़ा सा हम पर्वतों को जानना ज़रूरी है, मतलब माउंटेन रेंजेस को, कि कौन सा पर्वत कहाँ पर है। ये देखिए हिमालयास, यहाँ पर हिमालय स्थित है, यहाँ से शुरू होता है और लगभग अरुणाचल प्रदेश तक हिमालय का राज होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हिमालयास है। और यहाँ पर है राजस्थान स्टेट में अरावल्लीस, अरावल्लीस पहाड़, और मध्य प्रदेश में विंध्यास और सतपुरा, और यहाँ पश्चिम में महाराष्ट्र से लेकर केरला तक वेस्टर्न घाट, और यहाँ पूर्वी में उड़ीसा से लेकर तमिलनाडु तक ईस्टर्न घाट।
ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह नॉर्थ ईस्ट में मेघालय, मेघालय में गारो खासी। तो यह उत्तर में हिमालय, वेस्ट में राजस्थान स्टेट में, तो यह उत्तर में हिमालयाज, वेस्ट में राजस्थान स्टेट्स में अरावल्लीज, मध्य प्रदेश में सेंट्रल में, भारत के सेंट्रल में मध्य प्रदेश में विंध्यास और सतपुरास, भारत के वेस्ट साइड में वेस्टर्न घाट्स, भारत के ईस्ट साइड में ईस्टर्न घाट्स और भारत के नॉर्थ ईस्ट में गारो खासी जो कि मेघालय में स्थित है। तो एक बार फिर से देख लीजिए, Himalayas, Aravalli, Vindhyas, Satpura, western Ghat, eastern Ghat और गारो खासी। तो क्वेश्चन है highest peak of Western Ghat, मतलब वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? अनामुदी, धूपगढ़, गुडविल पीक या फिर गुरु शिखर। वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट कौन सा वाला था? वेस्टर्न घाट ये वाला जो हिस्सा था वो वेस्टर्न घाट था। तो वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है और वो कौन से राज्य में भी है? यहाँ पर तो बहुत सारे राज्य है, यहाँ पर महाराष्ट्र है, यहाँ पर गोवा है, यहाँ पर कर्नाटका है, यहाँ पर केरला है। तो वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर का नाम क्या है और वो कौन से स्टेट में है? तो आंसर है अनामुदी। तो और कौन से स्टेट में है? केरला स्टेट में। ये देखिए, ये है वेस्टर्न घाट और यहाँ पर स्थित है अनामुदी। और ये कौन सा स्टेट है यहाँ पर? केरला। ठीक है, तो अनामुदी है वेस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर और ये कौन से राज्य में है? केरला राज्य में। अगला क्वेश्चन है highest peak of Eastern Ghat. पहले हमने वेस्टर्न घाट पढ़ा था, वेस्टर्न घाट का हाईएस्ट पीक अनामुदी केरला में स्थित है और अब है highest peak of Eastern Ghat. Eastern Ghat का सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा पीक कौन सा है? अरमाकोंडा, जिंदागदा या फिर कंचनजंगा या फिर धूपगढ़। देखते हैं ईस्टर्न घाट कौन सा वाला एरिया है। ये देखिए, ये वाला जो रीजन है, ये वाला जो रीजन है लगभग उड़ीसा से शुरू होता है और तमिलनाडु तक। ये वाला जो एरिया है वो है ईस्टर्न घाट। तो ईस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा जिंदागदा। ठीक है, जिंदागदा पीक। तो जिंदागदा पीक कहाँ पर स्थित है? यहाँ पर। और ये कौन से राज्य में है? यह है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, आंध्र प्रदेश में। तो ईस्टर्न घाट का सबसे ऊंचा शिखर है जिंदागदा पीक और यह है आंध्र प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है highest peak of Aravalli range. Aravalli range जो कि राजस्थान में है, उसका सबसे ऊंचा शिखर का नाम क्या है? अनामुदी तो नहीं होगा, अनामुदी तो है वेस्टर्न घाट का। धूपगढ़ होगा, गुडविल पीक होगा या फिर गुरु शिखर होगा। तो अरावली रेंज कहाँ पर है? अरावली रेंज यहाँ पर, ये वाला हिस्सा राजस्थान का, तो यह है अरावली रेंज। तो यहाँ पर अरावली रेंज का सबसे ऊंचा शिखर का नाम क्या है? तो आंसर है गुरु शिखर। ये देखिए, यह है गुरु शिखर, यह है अरावली रेंज का सबसे ऊंचा शिखर और ये कौन से स्टेट में है? राजस्थान। ठीक है, और ये कौन से पहाड़ पे है? माउंट आबू।
ठीक है, पहाड़ का नाम पूछे तो माउंट आबू। ठीक है, स्टेट का नाम पूछे तो राजस्थान। अगला क्वेश्चन है highest peak of Vindhya range. Vindhya range का सबसे ऊंचा शिखर। विंध्या रेंज कौन सा वाला एरिया है? ये वाला, ये वाला एरिया विंध्या, मध्य प्रदेश में। विंध्या वाला एरिया मध्य प्रदेश में स्थित है विंध्यास। तो इसका सबसे ऊंचा शिखर का नाम क्या है? तो आंसर है गुडविल पीक या फिर सद्भावना शिखर। ये वाला गुडविल पीक या फिर सद्भावना शिखर। और ये कौन से राज्य में है? मध्य प्रदेश, एमपी, मध्य प्रदेश राज्य में है। विंध्या रेंज मध्य प्रदेश राज्य में है और इसका सबसे ऊंचा शिखर का नाम है गुडविल पीक या फिर सद्भावना शिखर, जो भी आपके ऑप्शन में रहे। अगला सवाल है highest peak of Satpura range. तो सतपुरा कौन सा रीजन है? विंध्या के ठीक नीचे, ये देखिए ये वाला एरिया है सतपुरा रेंज। ठीक है, विंध्या के ठीक नीचे सतपुरा। तो सतपुरा का सबसे ऊंचा शिखर का नाम क्या है? आंसर होगा धूपगढ़। ये धूपगढ़, धूपगढ़ होगा सतपुरा रेंज का सबसे ऊंचा शिखर। और ये भी होगा कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। मतलब विंध्या प्लस सतपुरा दोनों कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, विंध्यास का सबसे ऊंचा शिखर का नाम है गुडविल पीक और सतपुरा रेंज का सबसे ऊंचा शिखर का नाम है धूपगढ़। अगला क्वेश्चन है highest peak of Andaman and Nicobar islands. Andaman Nicobar islands के बारे में तो किसे नहीं पता होगा, सभी को पता है। तो अंडमान निकोबार आइलैंड का जो कि ऐसी तरह से है कुछ, अंडमान निकोबार आइलैंड का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो आंसर होगा सैडल पीक। ठीक है, सैडल पीक। और ये कौन से आइलैंड में है? क्योंकि अंडमान निकोबार आइलैंड तो बहुत सारे आइलैंड को मिलके बना हुआ है, तो कौन से आइलैंड में है? नॉर्थ अंडमान आइलैंड। ठीक है, नॉर्थ अंडमान आइलैंड में है सैडल पीक और यही है पूरे अंडमान निकोबार आइलैंड का सबसे ऊंचा पीक, ये वाला। ठीक है, तो अंडमान निकोबार आइलैंड का सबसे ऊंचा शिखर है सैडल पीक और ये स्थित है नॉर्थ अंडमान आइलैंड में। अगला क्वेश्चन है Andaman and Nicobar island has, मतलब अंडमान निकोबार आइलैंड कितने आइलैंड को मिलके बना हुआ है? 207, 341, 563 या फिर 572। तो आंसर है 572 आइलैंड्स। 572 आइलैंड्स मतलब 572 आइलैंड्स को मिलके बना हुआ है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। ठीक है, 572 आइलैंड्स मिलके बना हुआ है ये पूरा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। ये देखिए यहाँ पर छोटे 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 आइलैंड्स जुड़ के बना हुआ है ये अंडमान निकोबार आइलैंड। और यहाँ पर कितने हैं टोटल? 572। लेकिन इनमें से सभी में लोग नहीं बसते, लोग सिर्फ बसते हैं 37 आइलैंड्स में। ठीक है, 37 आइलैंड्स ही ऐसे हैं जहाँ पर लोग रहते हैं, और बाकी के बाकी खाली, पूरे खाली भरे हैं, ठीक है, जंगलों से भरा हुआ। तो टोटल आइलैंड कितने हैं? 572, ठीक है, तो 572 होगा आपका सही answer. So that's it for today. आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं इस क्लास का पीडीएफ पाने के लिए। आप हमारे फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर दीजिएगा। सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक तो ज़रूरी कीजिए। और जाने से पहले MINT STUDY को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.